बच्चों को English सिखाने का एक सबसे बेहतरीन और इकलौता तरीका है कि उनके साथ छोटे छोटे सेंटेंसेस English में बोलना शुरू कर दीजिए। जैसे एक निवाला खा लो, हैव अ बाइट, क्या हुआ, व्हाट हैपेंड, ये वाला, दिस वन, वो वाला, दैट वन। चलो एक गेम खेलते हैं, लेट्स प्ले अ गेम। कहने का मतलब ये है कि अगर आप इस तरह के छोटे-छोटे सेंटेंसेस अपने बच्चों के साथ बोलना शुरू कर देते हो समझ लेना कि आपके बच्चे की English लर्निंग स्टार्ट हो चुकी है।
तो क्योंकि
ऐसे ही तो बच्चे लैंग्वेज सीखते हैं। जब आपने हिंदी बोलना शुरू किया, बच्चे ने बोलना शुरू किया, क्या आपने ये बोला था कि मैं आपको हिंदी सिखाने जा रही हूँ तो आपको ये सीखनी है? नहीं। जब हम बोलते हैं बच्चे सुनते हैं और उन्हीं चीज़ों को वो रिपीट करते हैं।
है।
ऐसे ही कोई भी लैंग्वेज सीखते हैं, बस English को भी हमें ऐसे ही सीखना है। तो आज की इस वीडियो में मैं कुछ छोटे-छोटे सेंटेंसेस लेकर आई हूँ जो बिल्कुल ही जीरो लेवल के सेंटेंसेस हैं, जिन्हें आप अपने बच्चों के साथ बोल सकते हो और अपने बच्चों को जीरो से सिखा सकते हो। और आप भी सीखना चाहते हो जीरो लेवल सेंटेंसेस को तो ये वीडियो आपके लिए होने वाली है।
अगर।
तो हाँ, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बोल देती हूँ, अगर आपको इसी तरह की वीडियो चाहिए या आपके लिए यूज़फुल लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक बटन को दबा दीजिएगा और कमेंट करके हमें बताइएगा कि आपको ये वीडियो पसंद आई या नहीं। इसे साफ करो, क्लीन इट। इसे साफ करो, क्लीन इट। इसे दोहराओ, रिपीट इट। इसे दोहराओ, रिपीट इट। मेरे बाद दोहराओ, repeat after me. Repeat after me. मेरे बाद दोहराओ, रिपीट आफ्टर मी। एक निवाला खा लो, टेक अ बाइट। एक निवाला खा लो, टेक अ बाइट। एक घूंट पी लो, टेक अ सिप। एक घूंट पी लो, टेक अ सिप। अपनी किताबें बैग में रखो, put your books in the bag. अपनी किताबें बैग में रखो, put your books in the bag. कोई बात नहीं, नेवर माइंड या फिर नो प्रॉब्लम। कोई बात नहीं, नेवर माइंड, नो प्रॉब्लम। फिर से करो, ट्राई अगेन। फिर से करो, ट्राई अगेन, ट्राई अगेन। उठ जाओ, गेट अप। उठ जाओ, गेट अप।
जाग जाओ, वेक अप। जाग जाओ, वेक अप, वेक अप। सीधे खड़े रहो, स्टैंड स्टिल, स्टैंड स्टिल। सीधे खड़े रहो, स्टैंड स्टिल। देखिए मैं हर सेंटेंस को दो से तीन बार रिपीट कर रही हूँ, तो बस आपको भी सेम ही करना है। एक बार सुनिएगा और फिर दो से तीन बार हर सेंटेंस को रिपीट कीजिएगा। मुझे देखने दो, let me see, let me see. मुझे देखने दो, let me सी। हिलो मत, डोंट मूव। हिलो मत, डोंट मूव, डोंट मूव। ऊपर जाओ, गो अपस्टेयर्स, गो अपस्टेयर्स। ऊपर जाओ, गो अपस्टेयर्स। नीचे आओ, कम डाउनस्टेयर्स। नीचे आओ, कम डाउनस्टेयर्स। और हाँ, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए। और कुछ, एनीथिंग एल्स। और कुछ, एनीथिंग एल्स। तुमने क्या कहा? What did you से। तुमने क्या कहा? What did you say, what did you say. अभी, राइट नाउ। अभी, राइट नाउ, राइट नाउ। इसे चखो, टेस्ट इट। इसे चखो, टेस्ट इट। इसे जल्दी करो, डू इट फास्ट। इसे जल्दी करो, डू इट फास्ट। नहा लो, टेक अ बाथ। नहा लो, टेक अ बाथ। जाकर खेलो, गो एंड प्ले। जाकर खेलो, गो एंड प्ले। यह क्या है? What is this. यह क्या है? What is this. दिखाओ मुझे, शो मी। दिखाओ मुझे, शो मी, शो मी।
मेरी बात सुनो। Listen to me. मेरी बात सुनो। Listen to me. मैं नहीं जानता हूँ। I don't know. मैं नहीं जानता हूँ। I don't know. खड़े हो जाओ। Stand up. खड़े हो जाओ। Stand up. Stand up. जोर से बोलो। Speak loudly. जोर से बोलो। Speak loudly. Speak loudly. नज़र ना लगे। Touch wood. नज़र ना लगे। Touch wood. अभी के अभी इसे करो। Do it right away. Do it right away. मेरा पेट खराब है। My stomach is upset. My stomach is upset. ज़्यादा मत खाओ। Don't overeat. ज़्यादा मत खाओ। Don't overeat. क्या तुम्हें यकीन है? Are you sure? क्या तुम्हें यकीन है? Are you sure? हाँ, मुझे यकीन है। Yes, I am sure. Yes, I am sure. क्या हुआ? What happened? क्या हुआ? What happened? What happened? हम यहाँ सुरक्षित हैं। We are safe here. We are safe here. आप सेंटेंसेस की प्रैक्टिस करते करते कहीं लाइक बटन ना भूल गए हो, जल्दी से लाइक का बटन दबा दीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो आपसे मिस ना हो। यहाँ अंधेरा नहीं है। No darkness here. समझ गए? अंडरस्टूड या फिर गॉट इट। समझ गए, अंडरस्टूड या फिर बोलेंगे गॉट इट। तुम कैसे जाओगे? How will you go? तुम कैसे जाओगे? How will you go?